नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने Youtube channel जिसका नाम है Suga classes for agriculture. दोस्तों आज हम सब लोग पढ़ेंगे एक कॉम्पिटिटिव बुक ऑफ Agriculture जिसको डॉक्टर निमरा सुंडा जी ने लिखा है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इसका सतहत्तरवां लेक्चर, जिसमें हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम लोग पढ़ेंगे फिजिकल क्लासिफिकेशन ऑफ वाटर। जो भी सॉइल के अंदर जो वाटर पाया जाता है उस वाटर को फिजिकली किस कितने तरीके से हम क्लासीफाई करते हैं। जैसे hygroscopic water होता है, कैपिलरी वाटर होता है, ग्रेविटेशनल वाटर होता है, और भी जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इससे रिलेटेड उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ सॉइल में इरोजन जो होता है, कितने तरीके के इरोजन होते हैं और हर इरोजन की क्या-क्या कुछ स्पेशल करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, इनके बारे में डिटेल में इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। सबसे पहले देख लेते हैं, अगर हम फिजिकल क्लासिफिकेशन की बात करें तो फिजिकल क्लासिफिकेशन में मेनली तीन तरीके के वाटर पाए जाते हैं। सबसे पहला होता है hygroscopic water, दूसरा होता है कैपिलरी वाटर और तीसरा होता है ग्रेविटेशनल वाटर। आगे जब हम soil water के बारे में डिटेल में जब पढ़ाया जाएगा, जब soil water वाला चैप्टर आएगा तो उसमें ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अभी थोड़ा सा हो सकता है कि कुछ चीज़ें इसमें छूट जाए तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। जो soil water से बची हुई जो चीज़ें रहेंगी वो जब मैं soil water वाला जो चैप्टर है जब उसको पढ़ाऊंगा तो उसमें सॉइल में जो वाटर होता है इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सब डिटेल में डिस्कस कर दूंगा। तो अभी केवल हम पढ़ेंगे यहाँ पर physical classification of soil water, यानी कि सॉइल के अंदर जो पाया जाने वाला वाटर है उसको फिजिकली कितने तरीके से बांटा जा सकता है। तो उसमें जैसा मैंने बताया कि तीन तरीके से बांटा जाता है, तो उसमें जो सबसे पहला तरीका है hygroscopic water. Hygroscopic water क्या होता है सबसे पहले समझ लेते हैं। It held mostly in soil colloids. बात समझना कि ये जो पानी होता है hygroscopic water, ये सॉइल के अंदर जो सॉइल कोलाइड्स होते हैं, यानी कि जो सॉइल के कोलाइड्स बने होते हैं, उन्हीं सॉइल कोलाइड्स के ऊपर ऊपर केवल पाया जाता है। समझ गए? मतलब इनको अगर ऐसे समझो कि अगर इसकी मिट्टी उठाओगे तो इसमें अगर बहुत कम जब पानी रहता है तो इसी को बोलते हैं hygroscopic water, क्योंकि ये बहुत टाइटली जो सॉइल कोलाइड्स होते हैं उनसे ये जुड़ा होता है। इसको पौधे अपने आप में एब्जॉर्ब भी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि पौधे इसको एब्जॉर्ब इस वजह से नहीं कर पाते क्योंकि जो soil colloids होता है उनके साथ ये वाटर बहुत टाइटली ज्वाइंट होता है। तो इसी वजह से रूट जो सॉइल की प्लांट की रूट होती है वो इस तरीके के वाटर को आसानी से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है। Tension varies from 31 to 10,000 atmosphere. ये जो soil water होता है hygroscopic soil water जो होता है, ये सॉइल के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं उनसे 31 से लेके 10,000 एटीएम तक के फोर्स के साथ जुड़ा होता है। मतलब ऐसे समझ सकते हो कि ये soil water soil के पार्टिकल्स के साथ बहुत ही टाइटली ज्वाइंट होता है, जिससे पौधे इसको आसानी से अब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। It held at hygroscopic coefficient. ये जो hygroscopic कोफिशिएंट होता है, इससे जब ज़्यादा टेंशन हो जाती है, बात समझना, जब एटीएम यानी कि जब टेंशन सॉइल का, सॉइल के पार्टिकल और वाटर के बीच का जब टेंशन 31 एटीएम पर होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, hygroscopic कोफिशिएंट। इसकी वैल्यू कितनी होती है, 31 एटीएम। अगर इससे ऊपर चला जाता है पानी, यानी कि टेंशन जो होता है वाटर टेंशन, इससे ऊपर जब चला जाता है, वाटर टेंशन जब ऊपर जाता है तो इसका मतलब कि पानी कम हो रहा है, और वाटर टेंशन जब कम होता है तो इसका मतलब पानी बढ़ रहा है। तो जब वाटर टेंशन 31 पर होता है तो उसको हम बोलते हैं hygroscopic कोफिशिएंट। और जब इसके ऊपर जब टेंशन जाने लगता है, hygroscopic water से, hygroscopic कोफिशिएंट से जब ऊपर टेंशन जाने लगता है वाटर टेंशन, तो उसको हम hygroscopic water में इंक्लूड करते हैं, जिसमें ये hygroscopic water 31 एटीएम से लेके 10,000 एटीएम तक टाइटली सॉइल के पार्टिकल से जुड़ा होता है, जिससे पौधे इसको आसानी से एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। ये नॉन लिक्विड फॉर्म में होता है, क्योंकि लिक्विड फॉर्म में जो वाटर होता है वो अवेलेबल फॉर्म में होता है, या फिर उसके साथ साथ जो ग्रेविटेशनल वाटर होता है वहां पर होता है। तो ये लिक्विड फॉर्म में अवेलेबल ही नहीं होता है, इसी वजह से इसको पौधे ले भी नहीं पाते हैं। जब मिट्टी बहुत सूखी सूखी सी हो जाती है तो उसमें जो हल्का हल्का सा आपको थोड़ा सा भीगापन लगता है, बिल्कुल सूखी मिट्टी, ऐसी मिट्टी की जैसे उसमें आप हाथ अगर डालेंगे और हाथ बाहर निकालेंगे तो आपका हाथ बिल्कुल नहीं भीगेगा। फिर से समझा रहा हूँ, जब hygroscopic कोफिशिएंट से ज़्यादा पानी कम हो जाता है तो जब मिट्टी को आप देखेंगे तो मिट्टी आपको गीली लगेगी, मतलब ऐसा लगेगा कि हाँ मिट्टी के अंदर थोड़ी सी नमी तो है, लेकिन जब उस मिट्टी में आप हाथ डालेंगे और हाथ डालकर जब बाहर निकालेंगे तो आपका हाथ बिल्कुल भी नहीं भीगेगा। इसका क्या मतलब होता है कि हाँ ये जो पानी है इसके अंदर वो soil पार्टिकल्स के साथ 31 एटीएम से ज़्यादा प्रेशर के साथ जुड़ा हुआ है, इससे ज़्यादा फोर्स के साथ वो जुड़ा हुआ है। Moves in vapour form, therefore biologically inactive. Biologically inactive का मतलब ये होता है कि ना तो इसको कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपने अंदर सोख सकता है, जैसे सॉइल के अंदर ढेर सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो भी इसको नहीं सोख सकते हैं। इसके साथ साथ जो वाटर, जो प्लांट होता है प्लांट की रूट भी इसको एब्जॉर्ब नहीं कर सकती। इसी वजह से हम कहते हैं कि ये बायोलॉजिकली इनएक्टिव होता है, इसका प्लांट्स के लिए कोई ज़्यादा यूज नहीं होता है। ये वेपर फॉर्म में एक जगह से दूसरी जगह पर जाता है। जैसे जब बहुत कस के धूप पड़ने लगती है, जब मिट्टी बिल्कुल सूखती है, तो कैसे सूखती है? क्या पानी उसमें से बहता है? नहीं बहता है, क्योंकि जब मिट्टी इतनी सूखी है कि हाथ डालने पर हाथ भी नहीं भीग रहा है, तो उस समय पानी बहने का तो कोई सवाल ही नहीं है। तो कैसे? जब कस के धूप होगी, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो उसके अंदर जो थोड़ा बहुत पानी बच रहा है, जो नमी दिख रही है हमको, वो नमी वेपराइज होकर वाष्प बनकर उड़ जाएगी, यानी कि ऐसे चली जाएगी एनवायरनमेंट में, एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। तो इस तरीके का वाटर hygroscopic water कहलाता है। I hope कि आपको ये hygroscopic water का जो फंडा है ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये रेड वाला जोन जो होता है, ये रेड वाला जोन ही कहलाता है hygroscopic, मतलब यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में कम है, यानी कि बहुत कम पानी है, ठीक। इसके बाद जो hygroscopic water के बाद जो अगला टाइप का वाटर होता है वो होता है कैपिलरी वाटर, ठीक। कैपिलरी वाटर जो होता है, it present in capillaries of soil. Soil की जो कैपिलरीज होती हैं, जो केशिकाएं होती हैं, इसको केशिका जल भी कहते हैं। जो सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में कैपिलरीज होती हैं, जैसे ध्यान से समझना, जैसे मान लो कि मैं ये बड़ा बड़ा सा क्या बना रहा हूँ, ये मैं बहुत बड़ा सा क्या बना रहा हूँ, ये सॉइल के पार्टिकल्स हैं, ठीक। अब आप ध्यान से देखिए कि ये जो जगह है, ये जो आपको यहाँ जगह दिख रही है, इसी को बोलते हैं कैपिलरी वाटर। तो यहाँ पर जो पानी होता है इसी को हम क्या बोलते हैं, कैपिलरी वाटर बोलते हैं। ये सॉइल की कैपिलरीज में पाया जाता है। सॉइल की कैपिलरीज मैंने दिखा दिया। Held between field capacity and hygroscopic coefficient in microspore. जो सॉइल होता है, सॉइल के अंदर दो तरीके के पोर होते हैं। अगर पोर ज़्यादा बड़ा है, यानी कि जो जगह है उसके अंदर ज़्यादा बड़ा है, तो उसको हम माइक्रोपोर बोलते हैं, और अगर बहुत थोड़ी जगह है तो उसको हम, उसको ज़्यादा जगह है तो मैक्रोपोर बोलेंगे, और कम जगह है तो माइक्रो। ज़्यादा में क्या होता है, मैक्रो होता है, कम होता है तो माइक्रो होता है। तो ये जो पानी होता है अवेलेबल वाटर का, ये कहाँ पर होता है, माइक्रोपोर्स में होता है। सॉइल पार्टिकल्स के बीच में जो माइक्रोपोर्स होते हैं वहां पर ये पानी पाया जाता है। ये कहाँ से पाया जाता है, फील्ड कैपेसिटी से लेकर hygroscopic कोफिशिएंट तक पाया जाता है। इसको अगर हम इमेज से देखें तो हमको समझ में आएगा कि hygroscopic कोफिशिएंट कहाँ पर है, 31 एटीएम पर है, ठीक। इसके बाद आप देखेंगे कि फील्ड कैपेसिटी कहाँ है, यहाँ पर है। तो इनके बीच में ये इतना जो वाटर पाया जा रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, कैपिलरी वाटर बोलते हैं। ये जो येलो, ग्रीन और इधर ब्लू कलर का है, यहाँ से लेकर इस लाइन से लेकर इस लाइन तक, इस बीच के जो वाटर होता है इसको हम क्या बोलते हैं, कैपिलरी वाटर कहते हैं। पौधे इसी वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं। अगर हम बात करें कि कितने टेंशन पर ये वाटर सॉइल के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो वो 0.3 एटीएम से लेकर 31 एटीएम तक होता है। 0.3 एटीएम फील्ड कैपेसिटी की वैल्यू होती है और 31 एटीएम hygroscopic कोफिशिएंट की वैल्यू होती है। इतने टेंशन पर होता है, चाहे वन अपॉन थ्री एटीएम बोल लो या तो फिर 0.3 एटीएम बोल लो, तो one upon three to thirty one ATM के टेंशन के बीच में जो वाटर सॉइल पार्टिकल्स में पाया जाता है, सॉइल पार्टिकल्स के बीच में पाया जाता है, उसको हम कैपिलरी वाटर बोलते हैं। फंक्शन एज सॉइल सॉल्यूशन, ये जो फंक्शन करता है ये सॉइल के सॉल्यूशन के तरीके से फंक्शन करता है, मतलब ये सॉइल के साथ बिल्कुल मिक्सचर रहता है और उसी के साथ बिल्कुल फंक्शन करता है। Mostly available from water to crop, यही सबसे ज़्यादा ये कैपिलरी वाटर ही एक ऐसा वाटर होता है जो प्लांट में सबसे ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध होता है। पौधे केवल इसी वाटर को ले पाते हैं। पौधे ना तो ग्रेविटेशनल वाटर को, जो इसके आगे अभी मैं पढ़ाऊंगा, ना तो उसको एब्जॉर्ब कर पाते हैं और ना ही hygroscopic को। hygroscopic water को इस वजह से नहीं कर पाते क्योंकि उसका टेंशन ज़्यादा होता है, वो सॉइल के पार्टिकल्स के साथ बहुत टाइटली अटैच होता है जिससे जड़ें उसको ले नहीं पाती हैं। और जो ग्रेविटेशनल वाटर होता है वो वाटर इतने कम टेंशन में होता है कि वो जमीन के नीचे ही चला जाता है, तो उसको पौधे लेंगे क्या। इसी वजह से जो केवल कैपिलरी वाटर होता है इसी को पौधे एब्जॉर्ब करते हैं और जो कुछ भी हमको पौधे के अंदर पानी दिखाई देता है वो पानी सॉइल के अंदर जो कैपिलरी वाटर वाला पानी होता है यही एब्जॉर्ब होके पौधे के अंदर जाता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो अगला पॉइंट है वो है ग्रेविटेशनल वाटर। ग्रेविटेशनल वाटर क्या होता है? It held by a negative tension less than 0.3 ATM। अब 0.3 एटीएम के टेंशन से कम में जो वाटर उपलब्ध होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Gravitational water. ध्यान से समझना, अगर हम फिगर में देखें तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो क्या होता है कि यहाँ से लेकर और यहाँ, यहाँ तक का जो पानी होता है, यानी कि 0.3 एटीएम से लेकर 0 एटीएम तक के टेंशन के बीच का जो पानी होता है ये होता है ग्रेविटेशनल वाटर, जिसको हम फ्री वाटर भी बोलते हैं। ये वही वाटर होता है जो जमीन के अंदर परकुलेट करके नीचे चला जाता है। ये पानी धीरे धीरे किस वजह से धीरे धीरे परकुलेशन होता रहता है और धीरे धीरे जमीन के अंदर चला जाता है। जो जमीन के अंदर हम बोरिंग करते हैं, बोरिंग करके जो पानी निकालते हैं बाहर, वो पानी ग्रेविटेशनल वाटर की वजह से ही जमीन के अंदर जाता है, फिर वहां जाकर एक्विफर में जमा हो जाता है और वहां से हम फिर धीरे धीरे इसको पंपिंग सेट मशीन से निकाल लेते हैं।
Free water which drain out, ये बिल्कुल फ्री वाटर होता है। जैसे मैंने बताया कि जो ग्रेविटेशनल वाटर होता है इसको हम फ्री वाटर भी कहते हैं। ये आसानी से क्या होता है कि बिल्कुल ड्रेन आउट हो जाता है, चाहे ये बह के खेत से बाहर निकल जाएगा और चाहे ये जमीन के अंदर चला जाएगा, अंडरग्राउंड वाटर बन जाएगा। तो ये ग्रेविटेशनल वाटर पौधे के किसी काम का नहीं है, ये बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाता है। ठीक, उसके बाद it is also called drainage water. अब क्योंकि ये ड्रेन आउट हो जाता है इसी वजह से इसको ड्रेनेज वाटर भी कहते हैं। बात समझना, जब कोई सॉयल होती है उस सॉयल में ढेर सारा पानी भरा होता है, कोई फील्ड होती है उसमें ढेर सारा पानी भरा होता है, तो जब उस खेत में से हम पानी को निकालते हैं वाटर लॉगिंग कंडीशन से, जब हम उस पानी को खेत से बाहर निकालते हैं तो बाहर निकालते समय जितना पानी बह के बाहर निकल पाता है उसी वाटर को हम क्या बोलते हैं, ग्रेविटेशनल वाटर बोलते हैं। और वो ड्रेनेज वाटर भी होता है, इसीलिए हम इसको ड्रेनेज वाटर भी कहते हैं। खेत में जितना भी ग्रेविटेशनल वाटर होगा वो ड्रेनेज के समय पर निकल जाता है। उसके बाद फिर क्या है, undesirable and usually present in micropore. जैसे अभी मैंने बताया था कि जो कैपिलरी वाटर होता है वो माइक्रोपोर में पाया जाता है, यानी कि सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में जो छोटी-छोटी जगह होती हैं वहां पर पाया जाता है। लेकिन जो ग्रेविटेशनल वाटर होता है ये मैक्रोपोर्स में पाया जाता है, यानी कि सॉइल के पार्टिकल्स के बीच में जो बड़े-बड़े रंध्र होते हैं, बड़ी-बड़ी छिद्र होते हैं या जगह होती है, वहां पर पाया जाता है ये ग्रेविटेशनल वाटर। ये अनडिजायरेबल होता है, हमारे किसी काम का नहीं होता है। अब ऐसे इनडायरेक्टली देखें तो काम का होता ही है, लेकिन पौधे के लिए उस समय वो किसी काम का नहीं होता है। अगर हम खेत में इतना ज़्यादा पानी डाल दे रहे हैं कि ग्रेविटेशनल वाटर तक पानी पहुंच जा रहा है, तो उस इरिगेशन का हमारे खेत के लिए कोई वैल्यू नहीं है, वो क्रॉप को नुकसान ही करेगा, फायदा तो कर ही नहीं सकता है। ठीक, क्योंकि पौधे इसके पौधे जो हैं इसको एब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएंगे, तो हमको सिंचाई करना भी व्यर्थ है। एक तो सिंचाई करने में जो पैसा लगेगा वो भी बर्बाद जाएगा, और दूसरे अगर कहीं ज़्यादा पानी हो जाएगा तो ज़्यादा पानी की वजह से कुछ फसलें हैं जो बर्बाद हो जाती हैं। इसी वजह से हमको अवॉइड करना चाहिए ग्रेविटेशनल वाटर तक ना पहुंचने पाए पानी इरिगेशन के समय। इसके बाद जो और अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है soil erosion का। जैसे अभी मैंने बताया कि फिजिकल क्लासिफिकेशन ऑफ वाटर तीन तरीके के होते हैं। hygroscopic water जो 31 से लेके 10,000 एटीएम तक प-, जमीन में, जमीन में पाया जाता है, मिट्टी खेत में, इसको पौधे एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं, ये मोस्टली वेपर फॉर्म में होता है। फिर कैपिलरी वाटर जो 31 से लेके 0.3 के बीच में पाया जाता है, ये पौधों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसी को पौधे अपने आप में एब्जॉर्ब करते हैं। ये सॉइल के माइक्रोपोर में पाया जाता है और यही जो वाटर होता है पौधे आसानी से अवेलेबल कर पाते हैं अपने आप को। उसके बाद ग्रेविटेशनल वाटर होता है, जिसको हम ड्रेनेज वाटर कहते हैं या फ्री वाटर कहते हैं। ये पौधे के लिए बिल्कुल भी आवश्यक नहीं होता, अनडिजायरेबल होता है। यही पानी खेत से ड्रेनेज होके बाहर चला जाता है, इसी वजह से इसको ड्रेनेज वाटर भी कहते हैं। ये खेत में जीरो दशमलव तीन से लेकर जीरो एटीएम के बीच के टेंशन के बीच में पाया जाता है। इसके बाद तो ये मैंने शॉर्टकट में रिवाइज कर दिया जितना मैंने अभी पढ़ा था, पढ़ाया था। क्या क्या पढ़ाया था? hygroscopic water, capillary water और ग्रेविटेशनल वाटर। तीन तरीके के जो क्लासिफिकेशन था वाटर का, soil water का, वो बिल्कुल खत्म हुआ। अब अगला जो है वो क्या है? Soil erosion. The process of the movement of soil particles from the parent body and transportation of such particles by wind और वाटर। बात समझना, एक ऐसी प्रोसेस जिसकी वजह से सॉइल के पार्टिकल्स उसके पेरेंट बॉडी से या एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं? soil erosion बोलते हैं। दो तरीके से होता है, विंड की वजह से हो रहा है तो विंड इरोजन, और वाटर की वजह से हो रहा है तो वाटर इरोजन। बात समझना, सॉइल के पार्टिकल्स का एक जगह से दूसरी जगह पर उड़कर या बहकर चले जाना कहलाता है soil erosion. फिर से एक बार बताता हूं, मिट्टी का एक जगह से दूसरी जगह पर उड़कर या बहकर, उड़कर कब जाएगा? जब हवा उड़ा ले जाएगी, और बहकर कब जाएगा? जब पानी की वजह से बह जाएगा। तो मिट्टी का एक जगह से उड़कर या बहकर दूसरी जगह पर चला जाना soil erosion कहलाता है। The transportation of soil from one place to another place by means of soil or water is known, by means of air or water is known as soil erosion. ठीक, अब ये जो soil erosion होता है ये चार तरीके का होता है। कौन कौन सा? सबसे पहला होता है स्प्लैश या रेन ड्रॉप इरोजन। बात समझना ध्यान से, ये मान लो क्या है, मिट्टी है, ये आपको ये इतना जो दिख रहा है ये बिल्कुल सॉइल की ऊपर की सरफेस है। अब जब ध्यान से समझना कि जब यहाँ पर पानी गिरता रहता है, जैसे आपने देखा होगा कि जब छत का पानी किसी एक पाइप से जमीन पर गिरता है तो जहां पर पानी बहुत तेजी से बार-बार गिरता रहता है वहां पर गड्ढा हो जाता है। ठीक, तो वो गड्ढा क्यों हो रहा है? क्योंकि वहां की मिट्टी बह के चली गई है, बहुत देर तक पानी वहां पर गिर रहा था। इसी तरीके से आप लोगों ने देखा होगा जब हम खेत में सिंचाई करते हैं तो खेत में जहां पर हम ले जाकर इरिगेशन वाली पाइप रखते हैं, अगर इरिगेशन पाइप के नीचे वहाँ हमने कुछ प्रॉपर व्यवस्था नहीं किया, तो जहाँ पर पानी तेजी से गिर रहा होता है वहाँ की मिट्टी बह जाती है और वहाँ गड्ढा हो जाता है। तो ये क्यों हो रहा है गड्ढा? क्योंकि वहाँ की मिट्टी बहकर ट्रांसपोर्ट होकर दूसरी जगह पर चली गई है। तो इस तरीके के इरोजन को हम स्प्लैश या रेन ड्रॉप इरोजन बोलते हैं। समझ गए बात? जब तेजी से कहीं एक जगह पर पानी गिरता है तो वहां जो गड्ढा हो जाता है उसी को हम बोलते हैं रेन ड्रॉप या स्प्लैश इरोजन। इसके बाद जो अगला है वो होता है सीट इरोजन। इसको मैंने एक बार थोड़ा सा बताया भी था, अभी थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। सीट का क्या मतलब होता है? जैसे आप लोगों ने देखा होगा पेपर सीट, ठीक, पेपर सीट होती है, जैसे ए फोर साइज की पेपर सीट होती है जिसे हम फोटोकॉपी करते हैं। तो एक सीट, दो सीट, तीन सीट, चार सीट, इसी तरीके से मान लो कि मैंने आपको पचास सीट दे दी, यानी कि ए फोर साइज की पचास कॉपियां, पचास पेज दे दिए। अब उसमें से कोई एक पेज निकाल ले गया, फिर चार छः दस दिन बाद आया, फिर एक पेज निकाल ले गया, फिर दो तीन महीने बाद आया, फिर एक पेज निकाल ले गया। तो क्या आप बिना काउंट किए देख के अंदाजा लगा पाएंगे कि इसमें से दो चार छह पेज गायब है? नहीं लगा पाएंगे। सबसे कठिन काम होता है, क्योंकि आपके पास ढेर सारा कागज था, ढेर सारा पेज था। अब बीच में से कोई एक दो पेज जो ले गया तो हम जान नहीं पाएंगे। इसी तरीके से जब मिट्टी की बिल्कुल पूरी एक परत खेत में, खेत में पूरी एक परत, पतली सी पूरी परत, जितना आपका खेत है उसमें से एक परत मिट्टी अगर बह जाती है बरसात की वजह से, तो उसको हम सीट इरोजन कहते हैं। और चाहे हवा की वजह से भी मिट-, जो मिट्टी की सबसे ऊपरी परत है ये उड़ के चली जाती है, तो इसको हम सीट इरोजन कहते हैं। सबसे ज़्यादा खतरनाक टाइप का इरोजन होता है, क्योंकि इसको किसान महसूस ही नहीं कर पाते हैं। मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताता हूँ। हमारे घर के सामने थोड़ा सा खाल था, खाल समझते हो, मतलब वो थोड़ा अंडर, अंडर लेटर, अंडुलेटेड लैंड था, मतलब वहां पर बरसात के समय पे पानी भर जाता था। तो हमने क्या कराया कि बीस टाली माटी वहां पर डलवा दिया। माटी बोले तो मिट्टी, बीस टाली मिट्टी खे, खेत से निकलवा के लाके वहां डलवा दिया कि अब यहाँ पर पानी नहीं भरेगा। लेकिन धीरे धीरे तीन साल जब बीता तो धीरे धीरे वहां की मिट्टी बहते बहते चली गई और हम महसूस नहीं कर पाए कि मिट्टी ये बह रही है। फिर महसूस कैसे हुआ? महसूस हुआ जब पुरानी वाली मिट्टी जहां पर ढेर सारे कंकड़ थे, जब वो फिर कंकड़ीली मिट्टी हमको दिखने लगी तो हमको ये महसूस हुआ कि जो हमने बीस टाली मिट्टी गिरवाई थी वो सब मिट्टी पानी में, पानी के साथ बह गई।
तो यही एग्जाम्पल है सीट इरोजन का। Highest and uniform removal of soil particles. आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो हल्का सा व्हाइटिश कलर का है, व्हाइट व्हाइट कलर का, यहाँ पर इरोजन नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ जो ये सब जगह बच रही है यहाँ पर इरोजन हुआ है। तो ये इरोजन हो जाने की वजह से यहाँ की मिट्टी बह गई और किसान इसको मतलब it is unnoticed by farmer, hence most serious form of water erosion. ये किसान अब महसूस नहीं कर पाते हैं। जैसे मान लो अगर इस तरीके का गड्ढा हो जाने वाला इरोजन हो गया तो दिख रहा है, इसी के बाद आगे गुली टाइप का इरोजन होता है, उसको भी देख के जान पाएंगे। जैसे गड्ढा हो जाएगा तब तो दिखेगा कि हाँ यहाँ की मिट्टी बह गई, लेकिन इस टाइप का इरोजन हम जल्दी महसूस नहीं कर पाते कि हाँ यहाँ पर इरोजन हो रहा है। इसके बाद जो अगला है rill erosion, can be remove by normal tillage operation. ये जो रील इरोजन होता है ये जस्ट एक बिल्कुल एग्जांपल है रील इरोजन का। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ से जो मिट्टी ऐसे बार बार बहती गई बहती गई और यहाँ पर एक छोटी छोटी सी नाली बन जा रही है, पतली पतली सी, इसी को हम बोलते हैं रील इरोजन। इसको जब हम खेत में जुताई करते हैं तो जुताई करते समय क्योंकि इसकी ये जो रिल होती है इसकी गहराई और चौड़ाई बहुत ज़्यादा नहीं होती है, इसी वजह से नॉर्मल टीलेज ऑपरेशन कर कर इसको आसानी से रिमूव किया जा सकता है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। फिर इसके बाद जो अगला और ख़तरनाक टाइप का इरोजन होता है इसको बोलते हैं gully erosion. It can be remove by normal, it can not be remove by normal tillage. अब ये जो गुली टाइप का इरोजन होता है इसको हम नॉर्मल टीलेज ऑपरेशन कर कर नहीं हटा सकते। क्यों? क्योंकि इतना बड़ा बड़ा सा देख रहे हो गड्ढा जब बन रहा है तो इतना बड़ा बड़ा गड्ढा इसमें ट्रैक्टर फंस जाएगा तो <laughs> टिलेज की बात ही छोड़ो। तो इसी वजह से क्या करेंगे कि इस टाइप का जो इरोजन होता है उसको हम नॉर्मल टिलेज ऑपरेशन से नहीं दूर कर सकते। ये गुली इरोजन जो होता है ये भी तीन तरीके का होता है, आगे बताएंगे। अभी ऐसा समझो कि ये गुली इरोजन होता है काफ़ी डिवास्टेटिंग होता है, काफ़ी हानिकारक होता है। इसके बाद जो अगले टाइप का इरोजन होता है जिसे वाटर इरोजन तीन तरीके के मैंने बता दिए, रेन ड्रॉप इरोजन, उसके साथ साथ सीट इरोजन और गुली इरोजन, तीन तरीके का इरोजन बता दिया। अब विंड इरोजन आ गया। इसको तीन तरीके से, इसके तीन स्टेज होते हैं। जो विंड इरोजन होता है यानी कि हवा के द्वारा जब मिट्टी एक जगह से दूसरी जगह ले जाई जाती है तो उसके तीन स्टेज होते हैं। मतलब मिट्टी के द्वारा, सॉरी, हवा के द्वारा मिट्टी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के तीन तरीके होते हैं। किस किस तरीके से मिट्टी जाती है उसको समझ लेते हैं। सबसे पहला जो तरीका होता है वो साल्टेशन का होता है। The movement of soil particles through bounces jumping on the ground. Soil के कुछ ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह पर बाउंस करते हुए जाते हैं। जैसे जब कोई खिलाड़ी चौका मारता है तो जैसे चौका वाली गेंद जाती है ऐसे कूद कूद के बाउंड्री लाइन के बाहर, उस टाइप का जब कोई मिट्टी का पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो उसको हम साल्टेशन बोलते हैं। एक मिट्टी का कण था, यहाँ से लेके उड़ा, फिर यहाँ गिर गया, फिर यहाँ से उड़ा, तो वैसे इस तरीके से जो मिट्टी के पार्टिकल्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो इनको हम क्या बोलते हैं, साल्टेशन बोलते हैं। इधर से देखो हवा ये तेजी से चल रही है, अब इस तरीके से जो पार्टिकल्स उड़ के जा रहे हैं बाउंसिंग करके, बाउंसिंग करके जा रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, साल्टेशन बोलते हैं। Saltation is the first stage of movement of soil particles in series of jump. जब कोई सॉइल के पार्टिकल्स में जंप होता है, साल्टेशन की वजह से जब इरोजन स्टार्ट होता है, विंड इरोजन, तो उसमें साल्टेशन सबसे पहले स्टेज होती है। पहले मिट्टी के कण ऐसे कूद कूद के उड़ते हैं। अब ये जो कण उड़ रहे होते हैं ये बिल्कुल नमक के आकार के होते हैं कण। जैसे आपने पिसा हुआ नमक देखा होगा, टाटा का जो नमक आता है, तो उस नमक के पार्टिकल्स जितने छोटे छोटे होते हैं उतना ही छोटा छोटा इस मिट्टी के पार्टिकल्स होते हैं, और इससे थोड़ा सा बड़ा भी होता है। कितना? पार्टिकल्स 0.1 से लेके 0.5 मिलीमीटर डायमीटर का। साल्ट के छोटे छोटे कण जैसे होते हैं, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, साल्टेशन बोलते हैं। साल्ट से साल्टेशन। कितना इसका डायमीटर होता है पार्टिकल्स का? 0.1 से लेके 0.5 मिलीमीटर के बीच में। नमक के कण के आकार के जो पार्टिकल्स होते हैं ये हवा के माध्यम से इसी तरीके से जंप कर करके उड़ते हैं, तो इसी को हम बोलते हैं saltation. Soil loss account for 50 to 75% by जितना भी विंड इरोजन होता है, मिट्टी का जितना भी विंड के थ्रू इरोजन होता है, जैसे मान लो कि 100 किलोग्राम मिट्टी हवा की वजह से एक जगह से उड़कर दूसरी जगह पर जा रही है, तो उसमें से 70 से 75 किलोग्राम मिट्टी केवल और केवल इस साल्टेशन वाली प्रोसेस से ही गुजरती है। ठीक, उसके बाद जो अगला है सरफेस क्रीप। सरफेस क्रीप में जो बड़े बड़े पार्टिकल्स होते हैं 0.5 मिलीमीटर से ज़्यादा बड़े बड़े, यानी कि जिसको हम ढेला बोलते हैं, जो मिट्टी जो हवा की वजह से उड़ मतलब ढमलाते हैं। ढमलाने समझते हो? ढमलाने का मतलब रोल करते हुए आगे बढ़ते हैं, गाँव में इसको कहते हैं ढमलाना, ढमला रहा है। तो जब रोल करते हुए सॉइल के पार्टिकल्स आगे बढ़ते हैं, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप क्रीप करते हुए जा रहे हैं, ये ऐसे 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 गोल गोल ऐसे ऐसे ढमलाते हुए चले, जैसे आपने कंचा खेला होगा, कंचा जमीन में जिस तरीके से क्रॉल करते हुए जाता है, क्रीप करते हुए, उसी को बोलते हैं। तो इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, surface creep. Rolling and sliding of larger soil particle, जो सॉइल के लार्जर पार्टिकल हो, होते हैं वो सरफेस क्रीप के थ्रू जाते हैं। ये जो soil erosion होता है विंड का, विंड इरोजन, ये विंड इरोजन का लगभग पाँच से पच्चीस परसेंट बनाते हैं। पचास से पचहत्तर परसेंट तो किससे हो गया? साल्टेशन से हो गया। इसके बाद पाँच से पच्चीस परसेंट किससे हो गया? सरफेस क्रीप से हो गया। और एक तीसरे प्रकार का होता है जिसको हम बोलते हैं सस्पेंशन। सस्पेंशन में क्या होता है कि zero point three, zero point, sorry, zero point one millimetre से जो छोटे पार्टिकल्स होते हैं, इनका जो विंड इरोजन होता है ये किसके थ्रू होता है? सस्पेंशन से होता है। एक बार फिर से क्विक रिवीजन करवा देते हैं। 0.1 और 0.5 इससे अगर कम है, soil पार्टिकल इससे कम है तो सस्पेंशन होगा, इसके अगर बीच में है तो साल्टेशन होगा, ठीक। और इससे अगर जो ज़्यादा है तो यहाँ पर क्या होगा? सरफेस क्रीप होगा, ठीक, समझ गए। 0.1 से कम रहेगा 0.1 मिलीमीटर से तो सस्पेंशन के थ्रू विंड इरोजन होगा, और 0.1 से 0.5 मिलीमीटर के बीच में होगा तो साल्टेशन के थ्रू विंड इरोजन होगा, और 0.5 से अगर ज़्यादा है, 0.5 मिलीमीटर से ज़्यादा बड़ा पार्टिकल्स है तो वो किसके थ्रू होगा? सरफेस क्रीप के थ्रू होगा। जब कभी आंधी चलती है, जोर से आंधी चलती है, तो आंधी में जो धूल गुबार आपको दिख रहा होता है, कसके जो धूल उड़ रही होती है, वही धूल सस्पेंशन की वजह से इरोजन कर रही होती है। आप यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं कि जो मिट्टी के बहुत छोटे-छोटे कण हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये बहुत जो छोटे-छोटे माइन्यूट माइन्यूट से कण हैं, ये कैसे उड़ रहे हैं? सस्पेंशन के थ्रू उड़ रहे हैं। मतलब एक जगह से उड़े, अब ये ऐसे उड़ते रहेंगे, जमीन पर नहीं गिरेंगे, उड़ते रहेंगे, उड़ते रहेंगे। और जब हवा की वेलोसिटी कहीं पर कम होगी, यानी कि हवा जब आंधी खत्म होगी, तो जहां पर आंधी खत्म होगी वहीं जाकर ये गिर जाएंगे, वहीं जाके इकट्ठा हो जाएंगे। जो घर में ढेर सारा गर्दा गुबार आ जाता है, धूल मिट्टी कपड़े पर या घर में टीवी और कोई सामान रखा हो तो वहां पर जो धूल गुबार उड़ के आके चिपक जाता है, वो विंड इरोजन की वजह से होता है। कौन सा विंड इरोजन? सस्पेंशन के थ्रू होने वाले विंड इरोजन से ये धूल हमारे घर में और तमाम जगह पर आता जाता रहता है। इसके बाद जो अगले प्रकार का इरोजन है उसको हम बोलते हैं वेव इरोजन। दोनों का घमंजा होता है, बात समझना। Erosion by combination combined action of wind and water. जब विंड इरोजन और वाटर इरोजन, यानी कि विंड और वाटर दोनों को मिलाने के बाद कोई इरोजन होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? वेव इरोजन, जिसको हम स्ट्राइप बैंक बोलते हैं। The permissible limit of soil loss in India by erosion, बात समझना, जैसे इरोजन को हम रोक नहीं सकते हैं, कोई भी मेथड हम लगा लें, थोड़ा बहुत इरोजन तो होगा ही होगा, चाहे वो soil इरो, चाहे वो विंड इरोजन हो और चाहे वो वाटर इरोजन हो। soil के इरोजन को हम रोक नहीं सकते, इसको हम केवल रिड्यूस कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। तो इसकी एक लिमिट है कि अगर खेत में केवल इतना इरोजन हो रहा है तो मतलब आप कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी मत कीजिए। वो कितनी लिमिट है? वो लिमिट है 12 ton per hectare per year. मतलब कि एक हेक्टेयर खेत से अगर एक साल के अंदर 12 टन मिट्टी या 12 टन से कम मिट्टी soil erosion या वाटर इरोजन के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पर जा रही है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपकी मिट्टी बिल्कुल सही है, इसमें इरोजन नहीं हो रहा है। अगर इससे ज़्यादा इरोजन हो रहा है तो आपको देखना है कि किस वजह से हो रहा है, वाटर इरोजन की वजह से हो रहा है या विंड इरोजन की वजह से हो रहा है। दोनों की वजह से हो, अगर वाटर इरोजन की वजह से हो रहा है तो वाटर को मैनेज करिए, और विंड की वजह से हो रहा है तो मिट्टी को मैनेज करिए, क्योंकि आप हवा को तो मैनेज कर ही नहीं सकते। तो इस वजह से इसको आप रोकिए। अगर 12 टन से ज़्यादा है, 12 टन से अगर कम है, 12 ton per hectare per year, तो आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये इतनी लिमिट है, इतना तो हो ही सकता है, इसको रोक नहीं सकते आप। Rate of soil erosion in India, लेकिन अगर हम बात करें कि इंडिया में soil erosion normally कितना होता है, तो इंडिया में soil erosion normally 16.5 ton per hectare per year, मतलब 16 टन से ज़्यादा इरोजन हो जाता है एक साल में एक हेक्टेयर में। लिमिट कितनी है? 12 टन की, लेकिन भारत में 16 टन तक हो जाता है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश में जो सड़कें होती हैं वहाँ पर ज़्यादा धूल नहीं होती है, क्योंकि वहाँ पर इरोजन कम होता है, विंड इरोजन। लेकिन इंडिया में इस तरीके का इरोजन बहुत ज़्यादा होता है, इस वजह से आपको सड़कों पर ढेर सारी धूल देखने को मिलती है। इसको हम सुधार नहीं सकते। एक तो बाढ़ जब आती है तो बाढ़ की वजह से बहुत ढेर सारी मिट्टी कट के बह जाती है, एक तो हवा की वजह से होता है, तो इसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं। When erosion is caused by excessive grazing deforestation, जब वाटर, जब soil का इरोजन बहुत ज़्यादा ग्राजिंग करने की वजह से और डिफॉरेस्टेशन की वजह से, बहुत सारी ग्राजिंग का मतलब है कि बहुत ज़्यादा जब, बहुत ज़्यादा जब जानवरों को एक ही खेत में बहुत ज़्यादा दिन तक चराया जाता है तो धीरे-धीरे जब बहुत ज़्यादा चारागाह का यूज होने लगता है तो वहाँ की जो घास होती है वो ख़त्म हो जाती है। मिट्टी जो होती है उस पर जब पानी की बूंद पड़ती है बरसात वाली तो आसानी से इरोज, इरोजन उसमें हो जाता है। इसी वजह से ज़्यादा ग्राजिंग करना, जानवरों को एक ही चारागाह में बार-बार चराने के लिए ले जाना, ये एक वजह हो सकती है इरोजन की। और उसके साथ-साथ जब हम जंगलों को काटते रहते हैं, जंगलों को काट के सफाई करते रहते हैं, तो मिट्टी जो है जंगलों की वो भी जब बरसात होती है तो उसके साथ बह जाती है, क्योंकि जब पेड़ और ढेर सारी झाड़ियां जंगल में रहती हैं तो मिट्टी को कवर किए रहते हैं, जिससे इरोजन नहीं होता है। और अगर ऐसा नहीं होगा तो इरोजन होगा, और जब इस तरीके से इरोजन होता रहता है तो इसी टाइप के इरोजन को हम क्या बोलते हैं, एंथ्रोपोजेनिक इरोजन। तो जितने तरीके के इरोजन होते हैं मैंने सब तरीके के इरोजन आपको बता दिए। अब अगला जो पॉइंट है वो है डिपोजिशन ऑफ सॉइल्स। बात समझना कि जिस सॉइल का इरोजन हुआ था, मतलब जो एक सॉइल एक जगह से उड़ा था या एक जगह से ट्रांसपोर्ट हुआ था, वो कहीं जाकर तो गिरेगा। वो जो गिर रहा है, इकट्ठा हो रहा है, उसी को हम बोलते हैं deposition of soil. The accumulation of transported soil at another place is known as deposition. मतलब soil erosion की वजह से जो वहां से मिट्टी उड़ी थी या जो मिट्टी वहां से बहा था वो कहीं एक दूसरी जगह पर जाके रुकेगा, उसी को हम बोलते हैं डिपोजिशन। ठीक, यानी कि इरोजन से स्टार्ट होता है मिट्टी का उड़ना या मिट्टी का बहना, इरोजन से स्टार्ट होता है और डिपोजिशन पर खत्म होता है। ये कई तरीके के होते हैं उसके ट्रांसपोर्टेशन के हिसाब से, मतलब किस तरीके से वो ट्रांसपोर्ट होकर एक जगह से दूसरी जगह पर आके डिपॉजिट हो रहे हैं, उस हिसाब से डिपोजिशन कई तरीके का होता है। पहला तो होता है ग्रेविटी, मिट्टी बहुत तेजी से उड़ रही है, अब अर्थ की ग्रेविटी की वजह से जो पार्टिकल्स हैं वो जमीन पर आके गिर जा रहे हैं और वहीं पर रुक जा रहे हैं। तो इस तरीके का जो ट्रांसपोर्टेशन होता है, ग्रेविटी की वजह से जो डिपोजिशन होता है उसको हम बोलते हैं कोलूवियल बोलते हैं। उसके बाद वाटर की वजह से जो हो रहा है उसको हम एलुवियल बोलते हैं। इसी वजह से एलुवियल सॉइल आपको पढ़ाया था कि गंगा और यमुना का जो ये कछारी मैदान होता है, यहाँ पर जो गंगा गंगा यमुना बेसिन है, यहाँ पर की मिट्टी को एलुवियल मिट्टी कहते हैं, एलुवियल सॉइल कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये पानी के द्वारा बहाई बहाई बहाकर लाई गई मिट्टी होती है। इसके बाद जो बर्फबारी होती है पहाड़ों पर, तो बर्फ के साथ जब ग्लेशियर टूट के बहता है तो उसी के साथ मिट्टी के मिट्टी भी बह जाती है। तो उस टाइप की मिट्टी जो बहती है उसको हम बोलते हैं ग्लेकियल, ग्लेशियल, कुछ भी कह लो, ग्लेकियल, ग्लेशियल के कह, कहेंगे इसको। ग्लेशियर से ग्लेकियल, आइस किसका होता है, ग्लेशियर आइस का बना होता है, उसकी वजह से ग्लेशियल। फिर विंड की वजह से जो होता है उसको बोलते हैं एकोलियन। अगर सैंडी सॉइल है तो एकोलियन बोलेंगे, और अगर सिल्ट सॉइल है तो उसको हम क्या बोलते हैं, loess, aeolian loess. Colluvial gravity की वजह से, एलुवियल वाटर की वजह से, ग्लेशियल आइस की वजह से, और विंड सैंडी सॉइल का इरोजन विंड की वजह से तो एकोलियल और एकोलियन। और अगर विंड सॉइल सॉइल का जो सिल्ट सॉइल होती है इसका इरोजन विंड की वजह से होता है उसको, तो उसको क्या बोलते हैं, लॉयसेस।
तो आज के लिए केवल इतना ही। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।